suppose करें हैं आप लोग अपनी study करना चाहते हैं अभग आपको यह नहीं मालूम कर यहर गंभार मैं कितने लोगों पर data collect करूं हमें यह तो मालूम है कि हम पूरी population पर नहीं करते हैं हम sample पर करते हैं क्यों क्यों नहीं करते हैं कि population डीटा collect करना ज़रूरी है पूरुपलेशेगा करें। कि ठीकें है के मिनें सब्सक्राइब टो तो पूरेगा हुए। सब्सक्रा، तो अब् effort के में कि ठीकें नहीं कहते हैं। अब यह कितने होने चाहिए है कि वह एक sample पूरी publishing को reflect करें कैसे पता चलेगा अगर मैं अपनी मर्जी से लूँगा कि मैंने 50 से लिए 500 ले लिए तो कोई भी इतराज करेगा भी आपने 50 से लिए 500 की नहीं लिए यगा मैं 500 ले लूँगा तो गहेंगा भी 50 की नहीं लिए तो यह sample size कितना होना चाहिए कि जो publishing को reflect करें यह फिर हम scientific method से calculate करते हैं scientific formula ले ले लेते हैं कि वही ताकि किसी को इतराज होता है यह तो descriptive होता है यह continuous होता है हमने सब्सक्राइब हो जैसे कि gender हो गिया मैंटल सेटेस हो गिया इन चीजों की जो results होते हैं वो in terms of frequency आते हैं या percentage कि कितने लोग मेलते हैं कितने लोग female थे तो descriptive data होता है तो आपको किसी चीज़ की frequency या percentage बताई वही होता है जैसे के age weight height वहां पर आपको याद होगा जो का main important variable आपकी study का उसकी information हमें चाहिए कि आपकी study से मिलती जुलती है अगर को study माजी में हुई है उनमें जो ये main variable था उसकी क्या value जाई है अब भी मुझे अपनी sample size अपनी study के लिए sample size निकालना है अब मुझे कौन बताएगा गभी मेरी study के sample size क्या होगा तो scientist क्या कहते हो कहते हैं कि आप ही के topic पे इससे मिलते जुलते topic पर पहले किसी ने को research करी है तो उनके जो results आया है उन results को इस्तेमाल कर गया है आप अपनी study जीजों को information collect करें वो आप formula में दा लें और आपकी study के sample size calculate होकर आ जाएगा very simple अब वो क्या चीज़ों उठाए है वो depend करता है एक और simple example में देखना चाता हूँ कि अच्छा post gradation में कितने % students लेते हैं यह कितने % students लेते हैं मैंने कैसे करूं कितने लोगों पर data collect करूं sample size क्या होगा तो मैंने का बड़ा simple है research कहती है कि पुराने studies उठाए पुराने नहीं नहीं कि जो हो चुकी है वो पुराने जो publish हो चुकी है वो data उठाए इसी topic पे चाहे कहीं का भी हो अगर आपके अपने मुलका है तो बहुर अची बात है अपने मुलका नहीं है तो study का calculate होकर आ जाएगा तो हमें पता चला कि हम जो भी study कर रहे हो उसके जो main objective होगा उसी objective को हमें रखना है जहन में उस objective में जो main variable है उसकी values को डूनना है पुराने articles में कि किसी ने ऐसा ही काम अगर मासी में किया है इससे मिलता जूलता इसी variable पे तो उसके मैं results देखूं कि क् क्या calculate होकर आ जाएगा यहां तक बास समझ जा रही है कि यह सब्सक्राइब कर देखना चाहता हूं कि हमारे कराची में कितने लोगों को diabetes लेखना चाहता है ठीक है जी मैं कितने लोगों की screening करूं सेंपल साइज मेरा क्या होगा तो यह तो नहीं मालूम हम नेका कि कोई मसला अगरे कि इसको मैं ले ले तो फामुले में दालूंगा सेंपल साइज के और मेरा सेंपल साइज निकल आएगा तो जो आपके रिसेच अब्जेक्टिव को आपने सामने रखना है देखना है कि माजी में से मिलती इल्दी को इस्टेडी होई हो उनकी क्या रिजल्स आए उन इसे कोई क्लिम देख लेते हैं दो सिंपल से फामुले हैं बड़ा सान असान से प्रिजेंटेशन हजर आ रही है कि यह सब्सक्राइब करना चाहते हैं जिसना आप यह देखना चाहते हैं कि जो पे हम एक सटन ड्रग उनको दे हैं तो उनकी बॉडी का वेट कितना चेंज हो अब अब अनिमल पर एक सेटी करके देखना चाहते हैं इसी वजासे जो उनका वेट है वो कितना चेंज हुआ आपने का बड़ा अच्छे है मुझे सैंपल साइस कल्कुलेट करना है तो फामुला आपने का यह फामुला है तो मैं देखता हूं कि पहले इस टॉपिक पर में चीन वेट लेखना चाहते कि वजन में कितना फरका आया है का ने कितना कितना है अब आपर अब फामुला क्या है This is the formula. N क्या है? Sample size is equal to Z square multiplied by S square divided by E square. यह simple था formula. अब इस formula में Z क्या है? S क्या है? E क्या है? S is the standard deviation. S क्या है? Standard deviation की. किस की standard deviation? जो भी आपका main variable था. जिस हम नहीं आपर देख रहे थे, mouse की बात हुड़ी थी कि पहले studies में mouse का main weight of standard deviation क्या था? तो उनके जो results थे, उनमें आया था कि 200 mg difference आया, mean difference with standard deviation of 20. तो आपने वहाँ से उनके results में से standard deviation की value निकाल ली. क्यों निकाल ली? क्योंकि आपको formula में standard deviation की value required है. तो standard deviation की value वहाँ से आ गई. Z क्या है? Z is the confidence interval. Confidence interval की भाई, आप कितना confident है कि 95% जो है आपका results बिल्कुल सही आए. ठीक है? जिसे हम two standard deviation जिसे हम कहता है, तो two standard deviation कितने population को reflect करती है? 95% को. 95% को, very good. तो अगर मैं 95% confidence interval जा रहा हूँ तो वह कितना standard deviation बनेगा? तो two standard deviation. ठीक है? तो two standard deviation तो हमने whole number ले लियता है, actual value है वह 1.96 है. लेकिन 1.96 को जब मैं round off करता हूँ तो वह two बन जाता है. तो मैं इसको two standard deviation कहते हैं ता कि याद रखने में असानी हो. एक्चली वह 1.96 है. तो यह basically Z जो होता है, वह confidence interval होता है, 95% confidence interval जो के two standard division हम standard रखते हैं. अगर वह कहते हैं कि आप 95 नहीं लें, आप 68% confidence interval लें लें, तो फिर value क्या हो जाएगी? बन, बन हो जाएगी. ठीक है, तो वह अगर उसने आपको बताया है कि confidence interval कितना होगा, तो इस फिर साफ से आप वो रख लेंगा है. यहाँ पर हम सिर तीन values यूज़ करते हैं इस level पे. यह तो 68% है, यह 95% confidence interval है, 99 है. यह तीन चीज़े रखी जाती है. यह तो confidence interval है यह अपने पुराने article में से सिर्फ वसे standard division देखना है. यह तीन चीज़े हैं आपके formula में, standard division, confidence interval और error. confidence interval जो stat है, यह by default हम 95 रखते हैं standard. 95 का मतलब है, 95% का मतलब है 2 standard division. तो यहाँ देखें 1.96 कह लाएं या 2 ले लाएं एक ही बात है. तीक है, आप 1.96 को फोड़ें, 2 ही रख लीज़ होगी है. अगर वो आपको एक्जाम में कह देते हैं कि नहीं, 95 नहीं, 99 है. तो फिर 99% confidence interval कितने standard division बनता है? 3. तो फिर यहाँ 1.96 को फिर 3 लिख दीज़ेगा. अगर वो कहते हैं कि 8% confidence interval है, तो फिर आप यहाँ पर value 1 लिख दीज़ेगा. तो 1, 2, 3 में इसे ही आएगा. और अगर कोई value ना हो, क्या रखनाता है? 95. ठीक है, जी. 2 standard division बनता है. तो यहाँ 1.96 को आप यहाँ पर असानी के लिए 2 कर लाए. सार, तो पर इसकोईल लेना है, ना? तुट्यों पर इसकोईल लिख वाए. बिलकुल. तो इंटो राज़ेगा. है है कि यह कि कि जी तो निए पर पहले हिसे अर्टे कल ने बता दी खलू सी Ontoriि शुर्टbayर क्न क्वेश्वेरोग ते डू यहां झोका पर 155 było क्या थी अ酷़ cables सब्सक्राइब करें था थो फिर एफ तर्ड वाई वाई अरुछ एगर वैल्यु नहीं वैली तो आप भी परसन एरो रखेंगे वाई निली डिपर कि टीके अगा मतलब निले कर एंपर अग्ट पांट ग कह जे मतलब हा लुटाई इसको एंपर अग फिर बटार वह फ़ फ औ हैसी नंब्र को उसी नंब्र से मॉल्टिप्लाइब से करते हैं तो हम उस नंब्र से स्क्राइब निसुरे बन जाएगा सैंद डिशेट सनिथन 2320 वन जाएगा फ्वाइट था हम फाइफ निकाला 62 है कि तो हमें वालम चला सेंपल साइज का एक फार्मूला है है स्कॉर मृटिप्लाय भाई जैट इस कॉंफिडेंस इंतर है तो कि यह हम कहते 25% पर अगर उसने 99 ऑगा तो अग 3 ले लेंगे 68 ने लेंगे 95 अगा कुछ नहीं का तब भी तू लेंगे दूसरी चीलूग गई यह से मिलेगा उसने बताया हुआ कि मीन वैल्यू यह है इसे डिविशन की वैल्यू उठा ले उठागे है फार्मुले में दाल दें तीसरी चीज़ है एर्र इसेंट फॉर एर्र एर्र कितना था वाई डिफॉल्ट फाइफ परसंट होता है तो उसने कुछ भी नहीं देवा सि जी वह एर्र 10 रखना चाहते हैं 10 परसंट तो फिर आफ 10 यूज कर लें तो क्याते हैं 20 रखना चाहते हैं 20 यूज कर लें अब सपोस्ट करें एक आपको सेंपल साइज क्लेट करना है ऑन दा बसेस ऑफ हीमोग्लोबिन आपको अब्जेक्टिव था कि मैं मीन हमोग्लोबिन तहरी कणा चाहत संब दाइज क्वानी डि़ियू सॉं एक फिर नदानने परसंगे कं जाए मिना कई आटू यूर्फ घि राएटै निटिभ परसंट यू रखन आपिर यूर्दगे करना चाहता है जैस निदुकोडी है इंवे ज्यू इंट कादृ इडस्प्रेव वन कर थ तो निए रहेगा 3 सकोई गया बन जाएगा 9 9 into 25 एक फोई करते हैं 225 आपकर सैंपल साइज निकला है सो संपल पूरी सेंपल साइज है यह यूजली यह फार्मुला क्रॉसेशनल स्टेजिज के लिए होते हैं जो सेंपल साइज निकाल सकते है जा इस्टार मुलिए बाग्यस स्ट्वर थाइएड़ी स्ट्वरी इविश्वर्य ङक्री chut when the mean value is 100, standard deviation is 10, confidence interval is 95 percent, error is 5 percent. Can you pick it up? Yes, sir. What's the value of Z-square? 2. What's the value of standard deviation? 10. What's the value of error? 5. 4 in 200, over 45. Is that your sample size? Is it clear? Over 100, over 45. Of course. Okay. If you have a sample size, your variable is continuous, hemoglobin, age, continuous variables. If the variable is categorical, we want to see how many people have diabetes. We want to see how many people have diabetes. Now, this is a categorical variable. We count how many people have. So, the thing that is categorical, we know that we can't remove the mean standard deviation. We can't remove the mean standard deviation. Then we can see how many people have. We can see how many people have. How many people have. How many people have. How many people have. Do you remember the prevalence incidence? Yes, sir. Prevalence incidence. Prevalence, what is the total number of cases? Total number of cases. Old plus new cases. Old plus new cases. Old plus new cases. Incidents. New cases. New cases. New cases. How many people have. How many people have. How many people have. Old plus new cases divided by total population. And how many people have. New cases divided by population at risk. And how many people have. living. How many people have. pockets of population at risk. And how many people are at risk currently. People are at risk. Any potential markers are at risk. The majority of patients are at risk. These are falling out ofricoizuos. So, is this a crime also. The total population. Is this a crime only who has stopped. निकाल दोगे, minus कर दोगे, तो वो लोग बचेंगे जिनको वो बिमारी नहीं है, तो वो बिमारी का rates पर है, तो total population में से जब आप old cases minus कर देते हैं, तो आपके बाब healthy लोग बच जाते हैं, कि वो बिमारी नहीं होती, उनको हम कहते है population at risk, जब आप incidence calculate करता है, तो numerator में आता है उस भीमारी को लेकर और नहीं cases में, दोनों को मिलाकर करें, तो हम बात करते हैं, कि हमें sample size निकालना है, ऐसे हम देखना जाते हैं, कितने परसंट लोगों में diabetes है, percentage देखना चाहते है, categorical variable है, तो mean standard division तो होगा नहीं, तो फिर क्या होगा, percentages होगी, यानिकि प्रिविलेंस हो प्रिविलेंस थी, कितने नंबर लोग भीमारते है, old plus new cases, अच्छे, तुर्की में भी होई थी, वहां के प्रिविलेंस थी, साओधय में भी होई थी, वहां के प्रिविलेंस लेंगे, रादर देन कि अब standard division लेंगे, बाकी formula बिल्कुल same होगा, यानि कि sample size का, जो S के से formula हो हो categorical variable है, percentage of diabetes, prevalence of diabetes, इनमें mean percentage division नहीं होता है, percentages होती है, prevalence होती है, तो यहां पर हम percentage division की जगह prevalence को हम use करेंगे, कि परानी studies ने prevalence कितनी आई थी, prevalence को use करेंगे, ठीक है, और rather than कि हम इसको P square करें, हम यहां पर करता है P into D, square की जगह हमने D लिख दिया, अब सवाल आता है कि D क्या जगहों पर D लिखा होता है, कुछ जगहों पर Q लिखा होता है, तो हम let's say, इसको Q के साथ ही लेकर चलते हैं, असानी रहेगी, अच्छे, अब सवाल है कि यह Q क्या चीज़ है, यह Q कहां से आ गया, Q basically कुछ भी नहीं है, बड़ा simple है, Q is equal to 1-P is Q, 1-P is Q, very simple, यह इसको मैं यूँ भी कह सकता हूँ, अगर यह P क्या है, प्रिविलेंस, इसमें दिया होगा है, तो percentage में दिया होगा या फिर decimal में दिया होगा, कोई भी number, percentage में होगा, या decimal में होगा, ठीक है, अगर percentage में दिया होगा है, तो Q कैसे निकालेंगे, 100-P कर देंगे, अगर decimal में दिया होगा है, तो 1-P कर देंगे, example देता, अगर किसी जगा, प्रिविलेंस आपको दीव यह 20% है, तो Q की value क्या होगी, सबकिक देंगे, व्हुम अगरता है, एंगर्स प्रिविलेंस प्रिव यह 10% है, 10% है, व्हु प्रिव यह 100-P कोई के थे मतब़भी मतबस्त है, प्रिव यह 40 अगरता है, P क्य ise 30%, क्यू के वैल उडा वलू क्या होगी, 70. P की 30% है, तो Q की वैलु 70 हो गई. अगर P परसंटेज में दिया हो गाना, तो Q बन जाएगा 100 मानस P, अगर P परसंटेज में. P अगर decimal में है, तो 1 मानस P हो जाएगा Q की वैलु. तो अब ही आप जो है इसको, तो 100 मानस P कर दीजगा. अगर P परसंटेज में कितना बता जाएगा, सौरी प्रीट कर दें. 1-P तो प्रिविलेंस ऑफ डियाबिटीज एक स्टेटी में दियागा है 35% आपको काएगे जी कैलकुलेट सेंपल साइज. आपको ठीक है जी कल लेते हैं, फामूला क्या है? Z square P Q divided by E square Z square Z square की value में मालूम है, 2 standard division, 95% 15 कितना जोगे hon प्रेग क्यों क्यों अखेड कि जुड़िए थी फैज कितना है five is praигр हो गया इचितना था 351 मानस 35 कितना भचा हिस्टिवाइब जश्कार प्रफियर फोर बन गया प्रेगेज्द में थो 한वर माईनस 3डिपाइब बिल्कुल वो तो इंद्र भेनिद्स पें टाम कि दामच्ट कि अपिए डिवाइट ब्वाइड वाइफ इंटु और इसे यह जैं someone है इस्तुआ मैं आडिक एमिद्फाइब है वसकिवाइब कि 50 से अज़िए उपटेंग आपको इसे में साइट सब्सक्राइब करें प्रिविलेंस दीवी है थैन सेंपल साइज क्या होगा प्रिविलेंस सेंपल साइज कॉंफिरेंस इंटर्वल की वैल्यू 95 दिया हुए कैसे निकालेंगे सेंपल साइज इस इकॉल टू लेट वाल्यू है थे स्कॉय किव इस्कॉय इस्कॉय लटिप्लाइब क्या जुद स्कॉय है त्युक्त कि यॽद्ट बैंटिंति यश्याइग नाय एंट्यू अन्डेड़ मैंस इख को इंट्टों 10 इंटीट थैन तो प्रिंडेद्ट निषा सिंपल थेक है थिक है इस से थिर्टीश को खिर्टीश सेंपल साइगा है जर्टीश्याय निचा बढ़ थे कि अविग्टाइंगा कि अग्यों से नहीं बताई भी तो 95 एजिम करें और 2 लगादे एरर उसे बताया हुआ है 1%, 5%, 10%, 20% ठीक है नहीं बताया हुआ है तो standard 5% की वेल्यू लगादे के लिए रही है यह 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 यह